जय श्री कृष्णा, हमारे चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम श्रीठाकुरजीको भोग धरनेके लिए दूधघर की सामग्री सफ़ेद पेड़ा सिद्ध करेंगे। ये सामग्री हम श्री प्रभु को नित्य में और सभी उत्सव पर भोग धरते हैं। तो पेड़ा बनाने की परफेक्ट रीत जानने के लिए video को एंड तक अवश्य देखिए और recipe पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। पेड़ा बनाने के लिए सबसे पहले गैस पर एक हैवी बॉटम कढ़ाई रखें और उसमें चार कप यानी कि एक लीटर फुल क्रीम दूध पधराएं। अभी मैंने 6.5 फैट का दूध लिया है। दूध जितना अधिक फैट का होगा उतना ही मावा ज़्यादा सुंदर और प्रभु लायक तैयार होगा। हाई फ्लेम पर दूध में एक उबाल आए तब तक हमें उसे कड़छी की मदद से चलाते रहना है। अगर आप लो फैट दूध का उपयोग करोगे तो उसे उबालने में ज़्यादा समय लगेगा और उसमें से जो मावा बनेगा वो काफ़ी कम क्वांटिटी में तैयार होगा। कढ़ाई भी आप इस तरह की बड़ी ले और दूध को उबालने से पहले कढ़ाई को अच्छे से खासा कर ले ताकि मावा सफ़ेद बने। पाँच मिनट तक दूध को गर्म करने के बाद उसमें एक उबाल आ गया है और दूध की जो मलाई है वो कढ़ाई की साइड में चिपक रही है। कड़छी की मदद से मलाई को इस तरह से निकाल कर दूध के साथ मिक्स करते जाए, क्योंकि दूध के जो ज़्यादातर फैट होते हैं वो मलाई में ही होते हैं। उसमें मिठास के लिए हम वन थर्ड कप यानी कि 80 ग्राम शक्कर पधराएंगे। बर्फ़ी या पेड़ा बनाते वक्त ये मेज़रमेंट खास ध्यान में रखें कि अगर आपने एक लीटर दूध लिया हो तो उसमें 80 ग्राम शक्कर पधरानी है। शक्कर पधराने के बाद उसे दूध के साथ अच्छे से मिला ले और शक्कर जब तक मेल्ट हो जाए और दूध उबल कर अच्छे से गाढ़ा हो जाए तब तक हमें उसे हाई फ्लेम पर कड़छी की मदद से चलाते रहना है। अगर आपको स्मूथ मावा बनाना हो तो दूध फुल क्रीम ही ले और दूध पहले गर्म किया हुआ हो वैसा ना ले, यानी कि कच्चे दूध में से आप मावा तैयार करोगे तो वो काफ़ी सॉफ्ट और स्मूथ तैयार होगा। दूध को 15 मिनट के लिए उबालने के बाद उसका वॉल्यूम आधा हो गया है। अभी भी हमें उसे हाई फ्लेम पर इस तरह से चलाते रहना है। अगर आप गैस की फ्लेम लो या मीडियम रखोगे तो मावा बनने में समय भी अधिक लगेगा और मावा का जो कलर है वो अच्छा सा सफ़ेद नहीं आएगा। पेड़े हम तीन तरीके से बना सकते हैं। एक तो पहला तरीका ये है कि आप दूध को उबालकर फिर उसमें शक्कर पधराएं। दूसरा तरीका ये है कि दूध को आप रबड़ी जैसा गाढ़ा हो तब तक उबालें और फिर उसमें शक्कर पधराएं, ताकि जो भुना हुआ मावा होगा उसमें शक्कर कैरेमलाइज होकर मिक्स होगी और ब्राउन कलर के पेड़े तैयार होंगे। और तीसरी मेथड ये है कि आप पहले फीका मावा तैयार करें, फिर उसे हाथ से मसल कर स्मूथ करें, फिर उसमें बूरा पधरा कर उसमें से पेड़े बनाएं।
दूध उबलकर बासुंदी जैसा गाढ़ा हो गया है। जब भी आप श्री ठाकुर जी के लिए कोई भी सामग्री सिद्ध करें, तब अपरस में स्नान करके स्वच्छ कोरे वस्त्र पहनकर मन में प्रभु का स्मरण करते करते किसी भी प्रकार के लौकिक विचार मन में ना लाए और धीरज रखकर सामग्री बनाएं। कई बार क्या होता है कि हम मेज़रमेंट तो परफेक्ट लेते हैं, लेकिन सामग्री सिद्ध करने में जल्दबाजी करते हैं, लेकिन वैसा करने से भी सामग्री प्रॉपर नहीं बन पाती। अब धीरे धीरे दूध उबलकर रबड़ी जैसे गाढ़ा होने लगा है। अभी भी हमें उसे कड़छी की मदद से लगातार हाई फ्लेम पर चलाते रहना है। आधे घंटे तक दूध को उबालने के बाद उसकी कंसिस्टेंसी रबड़ी जैसी गाढ़ी हो गई है। अभी भी जब तक मावा अच्छे से थिक हो जाए और वो कढ़ाई में से सेपरेट होने लगे, तब तक हमें उसे हाई फ्लेम पर चलाते रहना है। इसके अलावा भी मैंने दूध घर, अनसकड़ी, नागरी और सकड़ी की सामग्री चैनल पर पोस्ट की है, जिसका प्लेलिस्ट का लिंक ऊपर आई बटन पर और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। धीरे धीरे मावा गाढ़ा होने लगा है। अब गैस की फ्लेम लो करें और जब तक वो कढ़ाई छोड़े तब तक उसे पकाए। टोटल 40 मिनट तक दूध को उबालने के बाद अब मीठा मावा बनकर तैयार है, लेकिन अभी भी वो कढ़ाई में चिपक रहा है, इसलिए फिर से हम उसे लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए इस तरह से चलाते रहेंगे, ताकि उसमें जो थोड़ा भी मॉइस्चर होगा वो सब जल जाएगा। अगर आप ऐसा लूज़ मावा बनाकर उसमें से पेड़े बनाओगे तो मावा हाथ में चिपकेगा और पेड़े का शेप भी परफेक्ट नहीं आएगा। जो लोग पहली बार पेड़े बना रहे हो उसे चेक करने के लिए आप मावा को तैयार करने के बाद, यानी कि कुक करने के बाद, चम्मच में थोड़ा मावा ले और उसे एक मिनट के लिए रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने दे। फिर उंगली और अंगूठे की मदद से मावा की गोली बनाकर देखें। अगर गोली परफेक्ट बनती है तो समझिए कि मावा अच्छे से कुक हो गया है। इस तरह से आप कड़छी के ऊपर मावा लोगे तो भी वो आसानी से नीचे नहीं गिरेगा। तो ऐसा बिल्कुल भी लूज ना हो और स्मूथ हो, वैसा मावा हमें पेड़ा के लिए तैयार करना है। इस प्रकार से तैयार किए हुए मीठे मावा को हम एक प्लेट में निकालेंगे। अगर आपको मावा की बर्फ़ी बनानी हो तो ये मावा आप घी से ग्रीस की हुई प्लेट में निकाल कर इक्वल लेवल में सेट करें और ऊपर से बादाम पिस्ता की पाचरी पधरा कर जब तक वो रूम टेम्परेचर पर ठंडा ना हो जाए तब तक हम उसे रखेंगे। फिर चाकू की मदद से उसके टूक करेंगे। फ्लेवर के लिए मावा में हम पाव चम्मच इलायची का पाउडर पधराएंगे और चम्मच की मदद से अच्छे से मिला लेंगे।
मावा को प्लेट में थोड़ा स्प्रेड करें ताकि वो जल्दी ठंडा हो जाए। अब रूम टेम्परेचर पर मावा बिल्कुल ठंडा हो जाए तब तक हमें उसे रखना है। 40 से 45 मिनट के बाद मावा अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हथेली में थोड़ा घी लगाए और मावा को हल्के हाथों से मसल कर थोड़ा स्मूथ कर ले। मसलते वक्त ज़्यादा प्रेशर ना दे, वरना मावा में से मॉइस्चर सेपरेट होगा तो भी वो चिपचिपा हो जाएगा। इस प्रकार से मीठा मावा बनाकर आप उसमें से मीठी कचौड़ी, गुंजा और मेवाटी जैसी विविध सामग्री प्रभु के लिए सिद्ध कर सकते हैं। अब मावा को दोनों हाथ की हथेली की मदद से थेप कर उसमें से सिलेंडर शेप देंगे और जितनी साइज़ के आपको पेड़े बनाने हो उसके मुताबिक उसमें से गोले बनाएंगे। अभी हम मीडियम साइज़ के पेड़े बना रहे हैं तो इतने मावा में से पंद्रह नंग पेड़े तैयार हो गए। अगर आपको पेड़े इस तरह से हाथ से ना बनाने हो तो मार्केट में और ऑनलाइन पेड़ा प्रेशर और विविध प्रकार के मोल्ड मिलते हैं, उसका उपयोग कर सकते हैं। अब मावा की गोली को हथेली में रखकर अंगूठे की मदद से बीच में प्रेस करेंगे और थोड़ा खड्डा हो जाए फिर उसमें पिस्ता की पाचरी से सजावट करेंगे। आप चिरौंजी या बादाम की पाचरी से भी सजावट कर सकते हैं। श्री प्रभु के लिए कोई भी सामग्री सिद्ध करे तब भोग लगाते वक्त उसके ऊपर सजावट अवश्य करें। वज़न के मुताबिक इतनी क्वांटिटी में से हम 300 ग्राम जितने पेड़ा बना सकते हैं। ये पेड़ा आप एक दिन तक रूम टेम्परेचर पर और तीन से चार दिन तक रेफ्रिजरेटर में स्टोर कर सकते हैं। पेड़े बनाकर उसे एक घंटे के लिए बाहर ही रहने दें ताकि वो अच्छे से सेट हो जाए। तो आप भी ये दूध घर की सामग्री अपने श्री ठाकुर जी के लिए अवश्य सिद्ध करें। सामग्री की रीत समझाने में या प्रस्तुत करने में मुझसे कोई भी गलती हुई हो तो मुझे क्षमा करें। अगर आपको ये पेड़ा की रेसिपी पसंद आई हो तो उसे दूसरे वैष्णवों के साथ शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हो तो उसे सब्सक्राइब करके बाजू में दिए गए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। Thanks for watching this video.